So welcome back guys, it's me himanshu Yadav और first of all thank you for your love and support. We just hit 20k subscribers और we have a long way to go but I just love you guys, ठीक है। सो गाइस आज की इस वीडियो में बात करेंगे one of the best app जिसका नाम है termux, जिसको यूज़ करके आप अपने मोबाइल से Android hacking, mobile pen testing ये सब कर सकते हैं, ठीक है। सो termux है क्या? termux ना एक आपका एक टर्मिनल एमुलेटर है। जैसे आपने कभी काली लिनक्स या उबंटू यूज़ किया होगा तो उसके अंदर एक टर्मिनल एमुलेटर होता है जिसके अंदर आप कमांड्स पुट करते हैं, बैश कमांड पुट करते हैं, उसके अंदर आप स्क्रिप्ट्स एंड पैकेजेस इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है, रन करा सकते हैं उनको। सो, ऐसे ही आपके फ़ोन के लिए ये termux बना हुआ है। इसको आप यूज़ करके अपने फ़ोन के अंदर स्क्रिप्ट्स रन करा सकते हैं, पैकेजेस इंस्टॉल कर सकते हैं और इसके कुछ टूल्स और utilities भी है, ठीक है, उनके बारे में हम आगे बात करेंगे, ठीक है। तो ये जो सबसे बेस्ट बात है termux की और इसलिए नंबर वन ऐप है, ठीक है, और मेरा one of the favourite app है क्योंकि इसके अंदर आपको नॉन रूटेड और रूटेड डिवाइस दोनों का सपोर्ट मिल जाता है, ठीक है। अगर आपका फ़ोन रूटेड नहीं भी है तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है, आपके फ़ोन में परफेक्टली वर्क करेगा, ठीक है। सो गाइस termux इतना पावरफुल ऐप है कि इसके अंदर आप काली लिनक्स कर्नल प्रॉपर रन करा सकते हैं। सो इसके अंदर आप प्रॉपर काली लिनक्स कर्नल यूज़ कर सकते हो, इसके अंदर उसके सारे टूल्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे termux के बेसिक्स के बारे में, कैसे termux को इंस्टॉल करना है आपके android फ़ोन में, कैसे इसको सेटअप करना है और कैसे इसको यूज़ करना है, इसके बेसिक्स कमांड्स क्या है वो सब मैं आपको बताऊंगा आगे। और इसके कुछ addons हैं, इसके कुछ टूल्स हैं और कुछ utilities हैं, ठीक है, उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। सो आप प्रॉपर बिगिनर, आपको नहीं पता termux क्या है, और यार ये one of the best app है android हैकिंग के लिए। अगर आपको नहीं पता termux क्या है so you are missing out, ठीक है। सो गाइस जो termux ऐप है उसके अब रेगुलर अपडेट्स नहीं आ रहे हैं प्ले स्टोर पे गूगल प्ले की सिक्योरिटी पॉलिसीज़ की वजह से, ठीक है। सो जो termux के डेवलपर थे ना, उन्होंने माइग्रेट कर दिया अपना अपडेटिंग प्लेटफॉर्म, अब वो अपडेट करते हैं F-Droid स्टोर पे, ठीक है। सो हम यहाँ पे termux इंस्टॉल करेंगे F-Droid स्टोर से, ठीक है, वहाँ पे इसको हमें रेगुलर अपडेट्स भी मिलेंगे और लेटेस्ट वर्जन भी हम वहाँ से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइस इस वीडियो में हम बिगिनर लेवल पर बात करेंगे, देन नेक्स्ट वीडियो में हम इंटरमीडिएट एंड देन फिर एडवांस लेवल पर बात करेंगे, ठीक है। सो इस वीडियो के रेगुलर पार्ट्स आते रहेंगे, तो इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो और इसी नोट के साथ लेट्स बिगिन द वीडियो. चलो अब अपने फ़ोन में हम इंस्टॉल करते हैं termux, ठीक है। termux को इंस्टॉल करने के दो मेथड है, आप इसको प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका जो लेटेस्ट वर्जन है वो प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है। मैं आपको एक बार शो कर देता हूँ। जैसे कि आप termux सर्च करोगे प्ले स्टोर पे, देन ये एक ऐप आएगा एटीन एम बी का termux का बाय फ्रेडरिक फॉनवेल, ठीक है। डेवलपर तो सेम ही है, लेकिन जब अबाउट दिस ऐप में जाओगे आप और नीचे इसके व्हाट्स न्यू में जाके अपडेट्स देखोगे, यहाँ पे वर्जन के नीचे अपडेटेड ऑन सितंबर 29 2020, ठीक है, 2020 के बाद से इसका कोई अपडेट नहीं आया है, ठीक है। सो हमें लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल करना है, उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए आपको जाना है अपने क्रोम पे, देन आपको क्रोम पे सर्च करना है यहाँ पे F-droid, ठीक है, F-droid सर्च करना है आपको। F-droid लिखे यहाँ पे सर्च करोगे, जो फर्स्ट पेज आएगा देन ये फर्स्ट सर्च आया उस पर आपको जस्ट क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे F-droid की साइट ओपन हो जाएगी, ठीक है। ये एक ओपन सोर्स साइट है, ठीक है। तो देन यहाँ पे आपको डाउनलोड F-droid का ऑप्शन आएगा, F-droid को इंस्टॉल कर लो। इसके अंदर भी काफ़ी ऐप्स है जो आप बाद में यूज़ करोगे।
ठीक है। आपको just download on F droid पे क्लिक करना है, then F droid A P K, ठीक है। अगेन मैंने पहले भी डाउनलोड किया था इसलिए वो लिख रहा है अगेन। Then आपको इंस्टॉल करना है F droid A P के, ठीक है। सो गाइस आपका F droid A P के थोड़ी देर में इंस्टॉल डाउनलोड हो जाएगा। Then आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है और इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो गाइस हम यहाँ पे F droid इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसको यूज़ करके हम यहाँ पे termux के कुछ ऑफिशियल addons यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। सो वो मैं आपको आगे वीडियो में शो करूँगा। जैसे थोड़ी देर में जैसे आपका F droid install हो जाएगा, जस्ट आपको ओपन पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे यहाँ पे शो हो रहा होगा अपडेटिंग रेपोजिटरीज, ठीक है। सो ये सारी रेपोजिटरीज अपडेट करेगा अपने ऐप की, ठीक है। सो इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है depending on your internet speed. जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट हो रही है। सो गाइज आपकी रेपोज अपडेट हो जाएंगी एंड then ये सेव करेगा। सो गाइज जैसे ही आप अपनी रेपोज अपडेट कर लेगा then आपको एक ऐसी स्क्रीन मिलती है। Then आपको सर्च का आइकन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है termux, ठीक है। आपको जस्ट termux लिख देना है और जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा Termux terminal emulator with packages, ठीक है, अपने को इस पर क्लिक करना है। जो नीचे आ रहे हैं वो सारे addons हैं, उनके बारे में हम आगे बात करेंगे। Then हम termux पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको termux install होने लग जाएगा। ये डाउनलोड होगा और ये 97 एम बी का है, ठीक है। आपने जैसे देखा था प्ले स्टोर पे वो अराउंड 18 एम बी का था क्योंकि वो अपडेटेड वर्जन नहीं था। इसके अंदर आपको पैकेजेस प्री इंस्टॉल मिल रहे हैं, ठीक। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं termux download हो चुका है। डाउनलोड होने के बाद आपको एक ऐसा नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। Then यहाँ पर आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है और उसको परमिशन देनी है अननोन ऐप्स इंस्टॉल करने की, ठीक है। Then ये परमिशन दोगे तो एक यहाँ पे एक वार्निंग सी आती है, ठीक है। <laughs> एम आई वालों को पता होगा, एम आई के यूज़र्स हैं जो एम आई के फ़ोन जो यूज़ कर रहे हैं। Then accept कर देना, इसको बैक करोगे then यहाँ पे termux आएगा लिखा हुआ। सो termux के इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है, आपको जस्ट इंस्टॉल पे क्लिक करना है। तो जैसे इंस्टॉल पर क्लिक करोगे ये इंस्टॉलिंग करने लग जाएगा अपने termux ऐप को, ठीक है। सो अभी फ़िलहाल हम बस एक ही ऐप इंस्टॉल करेंगे termux का, ठीक है। इसके विजेट्स और टूल्स बाद में हम देखते हैं। सो उसको इंस्टॉल करने के बाद आपको जस्ट ओपन करना है। ओपन करते के आपका termux यहाँ ओपन हो जाएगा, ठीक है। Welcome. So guys यहाँ पे हमने termux तो सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लिया है। Then मैं आपको यहाँ पे शो करता हूँ फर्स्ट स्टेप क्या करना है आपको termux इंस्टॉल करने के बाद, कैसे आप termux को सेटअप करना है, ठीक है। सो मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ जिससे थोड़ा ईज हो, और राइट में स्क्रीन पे कमांड सजेंगे, आप वहाँ से भी उनको पुट कर सकते हो, ठीक है। सो फर्स्ट कमांड यहाँ पे हम एंटर करेंगे जिसका नाम है कमांड का termux setup hyphen setup hyphen storage, ठीक है। सो ये जो कमांड है ये आपके termux को परमिशन देगा फाइल्स एक्सेस करने की, ठीक है, आपकी डिवाइस की फाइल एक्सेस करने की। Then आपको जैसे कमांड पुट करके एंटर हिट करना है, जैसे आप एंटर हिट करोगे एक नोटिफिकेशन आएगा, then आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है जिससे termux आपके फ़ोन की फाइल्स ईजिली एक्सेस कर सके, ठीक है। सो फर्स्ट कमांड हमने ये पुट किया। Then यहाँ पे हम नेक्स्ट कमांड पुट करेंगे। अब कमांड हम पुट करेंगे यहाँ पे apt update, ठीक है। सो ये जो कमांड है apt update, ये आपके termux की सारे पैकेजेस होते हैं जो उन सबको अपडेट कर देगा, ठीक है। सो आपको जस्ट कमांड पुट करके एंटर हिट कर देना है और इसमें आपके पैकेजेस डाउनलोड होंगे और अपडेट हो जाएंगे, ठीक है। सो आपके termux के सारे पैकेजेस अपडेट हो चुके हैं। Then यहाँ पे हम जो नेक्स्ट कमांड पुट करेंगे वो होगा apt अपग्रेड, ठीक है। सो ये जो पैकेजेस हमारे अपडेट हुए हैं ना, उनको ये अपग्रेड कर देगा, ठीक है। सो गाइज यहाँ पे ये परमिशन हमसे आस्क कर रहा है, do you want to continue and 250 K B of space will be use. तो आपको जस्ट वाई लिख के देन यहाँ पे आपको एंटर हिट कर देना है, तो 250 के बी स्पेस की टेंशन मत लेना। और देन ये जैसे आप करोगे एंटर हिट, यहाँ पे देख सकते हो ये सारे अपग्रेड होने लगेंगे। जितने भी आपके पैकेजेस थे termux के वो सारे यहाँ पे अपडेट तो हमने पहले कर दिए थे, अब देन वो अपग्रेड हो रहे हैं, ठीक है। सो इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, जस्ट चिल करना और थोड़ी देर में ये आपके अपग्रेड हो जाएगा। देन आप देख सकते हो लेफ्ट में यहाँ हमारा प्रोग्रेस बार चल रहा है, तो अब उसको भी ध्यान देते रहना कि कितना हुआ है, कैसे चल रहा है, ठीक है। सो देखो 94% हो गया और अब लाइब्रेरी अपडेट हो रही है और आप देख सकते हो हेडर्स के अपडेट होने के बाद यहाँ पे प्रोग्रेस बार कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। सो हमारा APT update and APT upgrade तो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। उसको हम कैसे चेक कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको कमांड यहाँ पुट करना है APT update, ठीक है, सेम कमांड पुराना वाला, और देन यहाँ पे दो बार एंड, ठीक है, एंड का सिंबल देख रहे हो आप, दो बार एंड और देन अपग्रेड, ठीक है, ये दो सेम कमांड है, जस्ट आपको यहाँ पे पुट करना है। लेकिन इसको जैसे ही आप एंटर हिट करोगे ना, सो जितने भी बचे हुए पैकेजेस अपडेट नहीं थे, अपग्रेड नहीं थे, वो सब कंप्लीटली अपग्रेड हो जाएंगे, ठीक है। सो ये आपका फर्स्ट स्टेप यहाँ पे आपने कंप्लीट कर दिया है। देन यहाँ पे हम बात करते हैं कैसे इसके अंदर हम फर्स्ट टाइम पैकेजेस इंस्टॉल करेंगे। कुछ पैकेजेस है जो इंपॉर्टेंट पैकेजेस है, जैसे Python, Git and W get, उनको हम इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो चलो फर्स्ट यहाँ पे हम इंस्टॉल करेंगे APT install Git, ठीक है। सो हम यहाँ पे गिट यूज़ करेंगे, जैसे हम कभी भी गिटहब से कोई फाइल वाइल डाउनलोड करते हैं उसको हम इजीली गिट क्लोन्स कर सकते हैं, ठीक है। तो वो जस्ट एक कमांड पुट करना है APT install Git और देन आपको एंटर हिट कर देना है। सो ये थोड़ा टाइम लेगा और ये थोड़ी देर में ये भी आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो गाइस नेक्स्ट यहाँ पे हम पाइथन पैकेज इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। सो पाइथन पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे कमांड पुट करना है पैकेज इंस्टॉल पाइथन, ठीक है। सो आप जैसे ही आप पैकेज इंस्टॉल पाइथन लिख के यहाँ पे आप एंटर हिट करोगे, सो आपके फ़ोन में यहाँ पे termux में पैकेज इंस्टॉल होने लग जाएगा पाइथन का, ठीक है। सो देखो अवेलेबिलिटी भी चेक किया और इसने बताया कि ये फोर थर्टी एम बी का स्पेस यूज़ करेगा। सो देख सकते हो इतना डाटा यहाँ पे यूज़ होगा आपका। देन आपको वाई एंटर हिट करना है और ये थोड़ी देर में आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। अगर आपकी फ़ोन की नेट स्पीड अच्छी खासी आ रही है ना गाइस, तो ये अराउंड फाइव टू सेवन मिनट्स में ये इंस्टॉल हो जाएगा। सो मैंने यहाँ पे वीडियो थोड़ी फॉरवर्ड कर दी है और फिर फाइव मिनट्स के अंदर ये इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। आप देख सकते हो इसने इंस्टॉल कर लिया और सेटअप भी कर लिया अपना पाइथन, ठीक है। सो पाइथन हमारा यहाँ सक्सेसफुल इंस्टॉल हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे हम इंस्टॉल करेंगे डब्ल्यू गेट, ठीक है। सो डब्ल्यू गेट इंस्टॉल करने के लिए आपको कमांड पुट करना है यहाँ पे A P T install W get, ठीक है। सो आप जैसे ये कमांड पुट करके एंटर हिट करोगे, so around 881 K B of additional disk space will be used. So आपको जस्ट वाई करके एंटर हिट कर देना है और थोड़ी देर में आपके फ़ोन में डब्ल्यू गेट भी सक्सेसफुल इंस्टॉल हो जाएगा। सो गाइस यही थे कुछ पैकेजेस जो मैंने आपको बताए जो आपको फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करने हैं अपने termux में। देन यहाँ पे अब हम बात करेंगे termux के कुछ बेसिक्स कमांड, उनको कैसे यूज़ करना है विद एग्जाम्पल्स। तो चलो मैं आपको वो शो करता हूँ।
सो गाइस चलो अब हम बात करते हैं termux के कुछ बेसिक्स कमांड के बारे में जो आपको मस्ट नोन होनी चाहिए, ठीक है। सो termux के बहुत सारे कमांड्स हैं, उनके मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखी है, आप नीचे से डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, या फिर आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे भी आपको मैं अवेल करा दूंगा। देन आपको जस्ट यहाँ पे हम बात करेंगे बेसिक्स कमांड के बारे में जिनको आप termux ईजिली यूज़ कर सकते हो। जैसे आप देख सकते हो अभी इतना मैस है, इसको क्लियर करने के लिए हम फर्स्ट कमांड यहाँ पे अपना यूज़ करेंगे क्लियर, ठीक है। सो सारे कमांड मैं आपको विद एग्जाम्पल्स यहाँ पे शो करूँगा जिससे आपको ईजिली ये, ये रिमेंबर रहे, ठीक है। सो आपको यहाँ पे अब नेक्स्ट कमांड पुट करना है यहाँ पे हु एम आई, ठीक है। सो ये हमारा फर्स्ट कमांड भी कह सकते हो इसको, जिससे हमें पता चलता है हम हैं कौन, ठीक है। सो अपने नेम से ही बता रहे हैं हम हैं कौन। सो आपको ये जस्ट यूज़र नेम दे देगा आपका, जिस यूज़र से आप यहाँ पे करंटली termux यूज़ कर रहे हो, ठीक है। सो नेक्स्ट कमांड यहाँ पे हम यूज़ करेंगे पी डब्ल्यू डी, ठीक है। सो ये प्रिंट वर्किंग डायरेक्टरी कमांड है, इससे आपकी जो करंट डायरेक्टरी है वो वहाँ पे प्रिंट हो जाएगी। सो अभी देख सकते हो हम इस डायरेक्टरी में है, होम डायरेक्टरी में, ठीक है। सो ये करंट हमारी डायरेक्टरी यहाँ पे प्रिंट हो चुकी है, ठीक है। सो, अभी हमें यहाँ पे ना कोई फाइल शो नहीं कर रही, तो फाइल्स को देखने के लिए और डायरेक्टरीज को देखने के लिए हम यहाँ पे नेक्स्ट कमांड अपना पुट करेंगे एल एस, ठीक है। सो जो एल एस कमांड है लिस्ट डायरेक्टरी, इस कमांड को जैसे ही आप पुट करोगे सो आपकी जो करंट फाइल्स है और डायरेक्टरीज है इस फोल्डर में वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगी, आपकी जो करंट डायरेक्टरी में है, ठीक है। सो यहाँ पे स्टोरेज है क्योंकि हमने स्टोरेज परमिशन दी थी फर्स्ट टाइम अपने termux को, ठीक है। सो देन यहाँ पे हम ना एक न्यू डायरेक्टरी बनाएंगे। सो उसको बनाने के लिए आपको यहाँ पे कमांड पुट करना है एम के डी आई आर, ठीक है, मेक डायरेक्टरी। और जैसे मैं यहाँ पे एक डायरेक्टरी बना देता हूँ, सो किसी भी नेम से आप डायरेक्टरी बना सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हैकिंद, ठीक है। सो हैकिंद लिख के जस्ट जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर पुट करता हूँ और हैकिंद अंडरस्कोर टेक लिख देता हूँ, ठीक है, जो मेरा इंस्टाग्राम चैनल भी है, आप वहाँ पे जाके उसको फॉलो कर लेना आप लेटेस्ट साइबर सिक्योरिटी अपडेट्स के लिए, ठीक है। सो जैसे ही मैंने एंटर हिट किया यहाँ पे, सो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी तो कुछ शो नहीं हो रहा, तो हम अपना पुराना कमांड वापस यूज़ करेंगे एल एस, जो यहाँ पे डायरेक्टरी शो करेगा हमें। सो आप देख सकते हो यहाँ पे एक न्यू डायरेक्टरी क्रिएट हो चुकी है हैकिंद अंडरस्कोर टेक के नेम से, ठीक है। सो हमने यहाँ पे देखा कैसे हमने मेक डी आर से एक नई डायरेक्टरी यहाँ पे बनाई, ठीक है। सो चलो अब इस हम डायरेक्टरी के अंदर चलते हैं। तो उसके लिए आपको कमांड पुट करना है सी डी चेंज डायरेक्टरी, ये हमारी करंट डायरेक्टरी चेंज कर देगा और हमें यहाँ पे जिस डायरेक्टरी में जाना है उसका नेम पुट करना है। सो हम यहाँ पे नेम पुट कर देंगे हैकिंद अंडरस्कोर टेक, ठीक है। सो जैसी गाइस हम यहाँ पे हैकिंद underscore tech command put करेंगे, सो ये हमें इस डायरेक्टरी में ले जाएगा, हैकिंद अंडरस्कोर डायरेक्टरी में ले जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन हो गया डायरेक्टरी, इट मीन्स हम यहाँ पे है, इस डायरेक्टरी के अंदर है। सो गाइस अभी हमने ये डायरेक्टरी क्रिएट करी, लेकिन इस डायरेक्टरी के अंदर अभी कोई भी फाइल्स नहीं होगी। जैसे मैं यहाँ पे एल एस हिट करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा, ब्लैंक आ रहा है। सो इट मीन्स यहाँ पे अभी कोई भी फाइल नहीं है, ठीक है। सो चलो गाइस इसके अंदर अब ना टेक्स्ट फाइल क्रिएट करेंगे, ठीक है। सो मैं आपको विद एग्जाम्पल बता रहा हूँ, इसलिए आप इजीली सीख जाओगे यहाँ पे, ठीक है। सो चलो हम यहाँ पे कमांड डालते हैं टेक्स्ट फाइल क्रिएट करने का। हम यहाँ पे कमांड यूज़ करेंगे एको, ठीक है। सो एको आपको लिखना है, देन आपको डबल कोट देना है और डबल कोट में आप टेक्स्ट फाइल के अंदर कुछ जो लिखना चाहते हो आप वहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। सो जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सब्सक्राइब नाउ, ठीक है। सो आपको जस्ट लिख देना है यहाँ पे जो भी कमांड या फिर जो भी नेम या फिर जो भी टेक्स्ट लिखना चाहते हो वो आप लिख देना जस्ट। और लिखने के बाद जैसे ही सब्सक्राइब नाउ जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया, उसको देन वापस हम क्लोज़ कर देंगे डबल कोट से। क्लोज़ करने के बाद देन यहाँ पे हम सो then guys आपको यहाँ पे एक ग्रेटर देन का सिंबल डालना है, ठीक है। सो ग्रेटर देन का सिंबल डालने के बाद आपको files dot T x T लिख देना है, ठीक है। सो हम यहाँ पे टी एक्स टी फाइल क्रिएट कर रहे हैं, इसलिए हम टी एक्स टी लिख रहे हैं, ठीक है। सो जैसे आप एंटर हिट करोगे, सो अभी आप देख सकते हो आपकी फाइल क्रिएट हो चुकी है, लेकिन आपको शो नहीं हो रही है। तो शो होने के लिए हम अपना वापस कमांड यूज़ करेंगे एल एस। तो गाइज अब हम देख सकते हैं यहाँ पे फाइल शो हो रही है हमें file dot T X T. Then हम यहाँ पे देखेंगे हमने इस टी एक्स टी फाइल के अंदर क्या कमांड या क्या टेक्स्ट यहाँ पे लिखा था, ठीक है। उसको देखने के लिए आप यहाँ पे हम कमांड यूज़ करेंगे कैट कमांड, ठीक है। सो कैट कमांड यूज़ करते हैं हम किसी भी फाइल के अंदर देखने के लिए क्या उसके अंदर है, ठीक है। सो कैट कमांड को आप जस्ट पुट कर देना है कैट और file dot T x T जो आपकी फाइल का नेम है। जैसे ही आप यहाँ पे एंटर हिट करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा आ गया सब्सक्राइब नाउ. सो ये शो हो रहा है हमें जो हमने जो टेक्स्ट हमने पुट किया था इसके अंदर, ठीक है। सो कैट कमांड को हम इसलिए यूज़ करते हैं। सो अभी हम यहाँ पे हैकिंड अंडरस्कोर टेक डायरेक्टरी में, ठीक है। सो चलो अब वापस चलते हैं अपनी पेरेंट डायरेक्टरी में। उसके लिए हम यहाँ पे न्यू कमांड पुट करेंगे सी डी डबल डॉट, ठीक है। जैसे आप ये कमांड पुट करके एंटर हिट करोगे सो आप प्रीवियस अपनी पेरेंट डायरेक्टरी में चले जाओगे, ठीक है। सो हम शो करते हैं एल एस लिखते हैं यहाँ पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे पेरेंट डायरेक्टरी में हम देख सकते हैं यहाँ पे वापस आ चुके हैं, ठीक है। सो कि ये कमांड यहाँ पे हमने पुट किया सी डी डबल डॉट, जैसे हम पेरेंट डायरेक्टरी में आ गए, ठीक है। सो गाइस अभी तक तो हमने देखा कैसे हमने डायरेक्टरी क्रिएट करी और फाइल क्रिएट करी, ठीक है। सो अब हम कैसे फाइल्स को डायरेक्टरी को डिलीट करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। सो फाइल और डायरेक्टरी दोनों को डिलीट करने का कमांड डिफरेंट है, ठीक है। सो कंफ्यूज मत होना। सो चलो पहले हम चलते हैं अपनी डायरेक्टरी के अंदर हैकिंद अंडरस्कोर टेक के। तो उसके लिए हम कमांड पुट करेंगे सी डी हैकिंद अंडरस्कोर टेक, जो अपनी डायरेक्टरी का नाम है, ठीक है। इसके अंदर गए और मैं आपको इसके अंदर की जो फाइल है टी एक्स टी फाइल, उसको डिलीट करना सिखाता हूँ, ठीक है। सो आपको जस्ट एल एस लिखना है। एल एस करते ही आप यहाँ पे आपको फाइल शो हो जाएगी file dot T x T. चलो हम इसको डिलीट करते हैं, ठीक है। डिलीट करने के लिए हम कमांड यहाँ पे यूज़ करेंगे आर एम, ठीक है, आर एम और फाइल का नेम, ठीक है। आपको just file dot T x T लिख देना है और देख सकते हैं आप यहाँ पे जैसे ही आप एंटर हिट करोगे सो आपकी फाइल यहाँ डिलीट हो चुकी है। सो अब दोबारा हम एल एस करेंगे, शो करेंगे, तो जैसे ही हम शो करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अब कुछ नहीं आ रहा। सो हमारी फाइल है वो सक्सेसफुली डिलीट हो चुकी है। सो हमारी फाइल तो सक्सेसफुली डिलीट हो चुकी है। देन मैं आपको यहाँ पे शो करता हूँ सो कैसे हम डायरेक्टरी डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। सो जो हमने करंट डायरेक्टरी बनाई है हैकिंद अंडरस्कोर टेक, उसको हम डिलीट करेंगे। सो उसके लिए हम पहले बैक जाएंगे अपनी पेरेंट डायरेक्टरी में C D double dot command use करके, और जैसे ही बैक आ जाएंगे तो मैं एल एस करता हूँ। सो आप देख सकते हो यहाँ पे हम अपनी पेरेंट डायरेक्टरी में आ चुके हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हैकिंद अंडरस्कोर टेक है एंड देन स्टोरेज है, ठीक है। सो चलो हम डिलीट करते हैं हैकिंद अंडरस्कोर टेक डायरेक्टरी को, ठीक है। कमांड यहाँ पे यूज़ करेंगे हम फॉर डिलीटिंग डायरेक्टरी, वो है आर एम डी I R, ठीक है। सो जैसे मेक डी I R था वैसे R M D I R remove D I R. Then आपको यहाँ पे अपनी डायरेक्टरी का नेम पुट करना है, जैसे मैं यहाँ पे अपना नेम पुट कर रहा हूँ हैकिंद अंडरस्कोर टेक, ठीक है। जैसे आप hackind underscore tech name put करते हैं अपनी डायरेक्टरी का नेम, और जैसे एंटर हिट करोगे सो वो डिलीट हो जाएगी। देन यहाँ पे आप एल एस करके देख सकते हो वो हमारी डायरेक्टरी यहाँ पे सक्सेसफुली डिलीट हो चुकी है, ठीक है। सो गाइस ये तो कुछ बेसिक कमांड थे जो मैंने आपको शो कर दी है, और भी कमांड्स हैं उनको हम फ्यूचर वीडियोज़ में यूज़ करेंगे। सो गाइस अब हम बात करेंगे Termux के कुछ ऑफिशियल addons के बारे में। Termux के कुछ ऑफिशियल addons है जैसे कि Termux float, Termux A P I, Termux widget, Termux tasker, Termux styling, Termux boot, ठीक है। सो ये कुछ Termux के ऑफिशियल addons है, थर्ड पार्टी addons भी है, लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ ऑफिशियल addons के बारे में बात करेंगे, इनको कैसे यूज़ करते हैं और इनके क्या फीचर्स है और इनको कैसे इंस्टॉल करना है। तो ठीक है। सो गाइस इसके लिए आपको F-Droid का ऐप ओपन करना है, इसलिए मैंने बोला आपको F-Droid ऐप इंस्टॉल करके रखो।
देन यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिख जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको लिखना है termux, ठीक है। जस्ट termux आपको सर्च करना है और फर्स्ट पे हमारा termux आ जाता है दी टर्मिनल एमुलेटर जो हमने इंस्टॉल कर रखा है। और देन उसके नीचे जो भी आ रहे हैं वो सारे addons हैं, इनके कुछ थर्ड पार्टी addons भी आ रहे हैं, लेकिन हम सिर्फ ऑफिशियल addons के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। सो फर्स्ट में यहाँ पे termux फ्लोट आ रहा है, ठीक है। सो termux फ्लोट का क्या है, termux फ्लोट ना एक फीचर है जिसका जो आपका टर्मिनल है ना उसको एज अ फ्लोटिंग विंडो आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन एम आई फ़ोन में उसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि एम आई के जितने भी फ़ोन है, शाओमी रेडमी के, उसके अंदर बिल्ट इन फीचर आता है फ्लोटिंग का, ठीक है। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसको होल्ड करके रखता हूँ, देन आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन आता है। इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो गया, जस्ट लाइक that, ठीक है। जिस फ़ोन में ये फीचर्स नहीं है उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो termux फ्लोट, ठीक है। सो बेसिक इसका यही है फीचर। नेक्स्ट पे चलते हैं हम, यहाँ पे आता है termux API, ठीक है। इसको इंस्टॉल करके ना termux API क्या है, termux API को इंस्टॉल करके ना आप फ़ोन के फुल फ्लैश फंक्शन यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बेसिकली ये एक ब्रिज है आपके फ़ोन और एक termux ऐप के बीच में, ठीक है। इसको यूज़ करके आप termux की G P S, contacts, gallery, हर एक चीज़ एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस यही काम करता है termux API, ठीक है। सो थर्ड पे चलते हैं हम। थर्ड पे आता है हमारा यहाँ पे termux widget. So as a name इसका बता रहा है termux विजेट, तो इससे को यूज़ करके आप ना termux का विजेट बना सकते हो। जैसे होम स्क्रीन पे विजेट आ जाते हैं गूगल का, वैसे ही आप termux का वेदर का विजेट होता है, वैसे ही termux का विजेट बना सकते हो जिसको आप इजीली एक्सेस कर सकते हो होम स्क्रीन से ही, ठीक है। सो ये यूज़ है termux विजेट का। और देन नीचे चलते हैं हम, तो यहाँ पे आपको मिलता है termux टास्कर, ठीक है। सो termux टास्कर को यूज़ करके ना आप स्क्रिप्ट रन करा सकते हो, ठीक है। कोई पर्टिकुलर स्क्रिप्ट बनाई है उसको आप यहाँ पे रन करा सकते हो termux टास्कर यूज़ करके। सो गाइस टास्कर के बाद आता है हमारे यहाँ पे termux स्टाइलिंग। termux स्टाइलिंग को यूज़ करके ना आप अपने टर्मिनल का कलर चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हो और थोड़े बहुत अपने टर्मिनल के अपीयरेंस चेंज कर सकते हो, उसको थोड़ा कस्टमाइज़ कर सकते हो, ठीक है। बस ये बेसिक काम है इसका। और then back, so guys last पे आता है हमारा termux बूट, ठीक है। termux बूट को आप यूज़ करके किसी भी प्रोग्राम को आप एट अ बूट टाइम पे रन करा सकते हो। जैसे ही आपका फ़ोन ओपन होगा वो प्रोग्राम रन होने लग जाएगा, ठीक। सो गाइस यही थे termux के कुछ ऑफिशियल addons, इनके मैंने फीचर्स आपको बता दिए, इनको हम आगे वाली फ्यूचर वीडियोस में यूज़ करेंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में हमने termux के कुछ बेसिक पॉइंट क्लियर करे। हमने देखा कैसे termux को इंस्टॉल करते हैं, उसके कमांड्स कैसे यूज़ करते हैं, उनके बेसिक कमांड्स की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर लेना। देन हमने देखा कि termux के कुछ addons हैं और वो क्या, उनके फीचर्स क्या क्या है, ठीक है। सो गाइस ये तो हुआ बस पार्ट वन इस वीडियो का। इस वीडियो के पार्ट टू और पार्ट थ्री भी आएंगे और termux के ऊपर प्रॉपर सीरीज चलेगी इस चैनल पे, ठीक है। सो नेक्स्ट वीक मैं अपलोड कर दूंगा पार्ट टू। पार्ट टू में हम देखेंगे कैसे termux के अंदर मेटास्प्लॉइट, एनमैप और termux के और भी टूल्स जैसे कि S E T tool kit, Hydra, इन सबको कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे यूज़ करना है, ठीक है। सो गाइस अगर आप नए इस चैनल पे तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लो, और मिलता हूँ आपको नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट वीक। तब तक के लिए बाय।